Hello friends, my hope channel Nidhi Singh में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ में साउथ इंडियन की एक बहुत ही फेमस रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। जी हाँ, आज मैं आप लोगों के साथ sambhar की recipe शेयर करने जा रही हूँ, वो भी बिल्कुल साउथ इंडियन तरीके से, जिसको आप इजली घर में बना सकते हैं, वो भी कम सब्जियों में, और डोसे के साथ में सर्व करिए, बहुत ही टेस्टी लगता है। चाहे फिर आप इडली के साथ में सर्व करिए, दोनों के साथ में ही खाया जाता है sambhar और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए देखते हैं किस तरीके से हमें बनाना है। तो अगर आपको डोसा बनाना है या फिर इडली, तो आपको इसका वीडियो मेरे चैनल पे मिल जाएगा, तो आप ज़रूर देख लें। यहाँ पे मैंने प्लेन डोसा, मसाला डोसा और साथ में इसका मसाला भी बनाना बताया है। और अगर आपको चटनी का वीडियो देखना है तो ये भी मेरे चैनल पे आपको मिल जाएगा, जाके देख लीजिए, वो भी बिना कोकोनट के मैंने चटनी बनाई है। तो चलिए शुरू करते हैं sambhar की recipe, जिसको डोसे के साथ में खाया जाता है। तो यहाँ मैंने अरहर की दाल ली है आधा कप, और इसको दो तीन बार अच्छे से वॉश कर लिया है। और फिर उसके बाद हम इसको आधे घंटे के लिए भिगो के रख देंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने दाल को धुल के और आधे घंटे के लिए रख दिया है। लगभग आधे घंटे बाद फिर हम इसको कुकर में ऐड करेंगे। और ये देखिए, इस तरीके से हमें ऐड कर लेना है और पानी हमें ऐड करना है। तो यहाँ मैं तीन कप पानी ऐड कर रही हूँ। आधा कप पानी दाल में पहले से था और बाकी तीन कप पानी मैं इसमें और ऐड कर रही हूँ। तो ये देखिए, और उसके बाद मैं यहाँ पे एक चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ और उसके बाद नमक आधा चम्मच, क्योंकि अभी नमक मैं सब्जियों में भी ऐड करूँगी, तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर लें। और यहाँ मैंने कुछ सब्जियाँ चॉप की है। तो फ्रेंड्स, इस समय लॉकडाउन चल रहा है, बहुत ज़्यादा सब्जियाँ नहीं अवेलेबल थी मेरे पास में, तो मैंने केवल लौकी और बैगन लिया है। यकीन मानिए, इसी से केवल बहुत ही टेस्टी sambhar बना था। बस आप प्रोसेस मेरा बताया हुआ कीजिए, फॉलो कीजिए, तो इस तरीके से आप बनाइए। मैंने बहुत ज़्यादा सब्जियां नहीं यूज़ की हैं, फिर भी बहुत ही टेस्टी sambhar बना था। तो ये देखिए, इस तरीके से हमें एक बाउल में रख लेना है। बाउल ऐसा होना चाहिए जो कि कुकर के अंदर अच्छे से फिट हो जाए। तो ये देखिए, इसमें मैंने रख लिया है बीचों बीच में। और उसके बाद मैं तीन चार बूंद यहाँ पे कुकिंग ऑयल डाल दूँगी दाल में, जिससे कि जो जब हम लोग बनाते हैं दाल, तो जो दाल गिर के आती है ऊपर, जब उसमें सीटी आती है तो वो प्रॉब्लम नहीं होगी। तो अब मैं प्रेशर कुकर को रख दूंगी गैस पे और लगभग तीन से चार सीटियाँ आने तक पकाऊंगी, जिससे कि दाल अच्छे से गल जाए और सब्जियां हल्की गले, पूरी तरीके से ना एकदम मतलब सब्जियां मिले ही ना, ऐसा हमें सब्जियों को नहीं गलाना है। इसीलिए मैं ऐसे बना रही हूँ, अदरवाइज़ मैं चाहती तो कढ़ाई में अलग से इसको फ्राई कर सकती थी।
लेकिन उसमें सब्जियां बहुत ज़्यादा गल जाती हैं। तो ये देखिए अब कुकर जो सीटी निकल गई है कुकर की, तो इस तरीके से दाल हो गई है। तो अब हम आगे का प्रोसेस करते हैं। तो अब हम यहाँ पे ले रहे हैं कढ़ाई में तेल। आप जो भी तेल यूज़ करती हूँ, मैंने यहाँ पे सरसों का तेल लिया है, उसमें मैंने यहाँ पे सरसों यानी कि राई ऐड किया है। और अब मैंने यहाँ पे एक चम्मच धुली उड़द की दाल और एक चम्मच चने की दाल ऐड किया है। आप सोच रहे होंगे ये क्यों ऐड कर रही हैं, तो यकीन मानिए इससे बहुत अच्छा अच्छा टेस्ट आता है। और अब मैंने यहाँ पे करी पत्ता ऐड किया है। साउथ इंडियन डिश हो और उसमें करी पत्ता ना हो, ऐसा हो ही नहीं सकता। और अब मैंने यहाँ पे दो पिंच हींग ऐड की है और दो लाल मिर्च, साबुत लाल मिर्च जो होती है सूखी हुई, वो ऐड किया है। और बारीक कटा हुआ मैंने एक प्याज यहाँ पे ऐड किया है। प्याज को हमें अभी बिल्कुल गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, क्योंकि जब तक मैं सारी चीज़ें इसमें ऐड करूँगी ऑलरेडी इसका जो आ, कलर है वो ब्राउन हो जाएगा। तो प्याज को थोड़ा सा हम ऐसे चला देंगे, ये देखिए। और इस समय हमें गैस की फ्लेम लो रखनी है। प्याज जब हम ऐड करेंगे तो गैस की फ्लेम लो कर देंगे, बाकी इससे पहले गैस की फ्लेम मीडियम थी। अब हमने यहाँ पे तीन से चार जो है लहसुन की कलियाँ चॉप करके ऐड कर दी है। तो ये देखिए इस तरीके से हमें ऐड करके चला देना है। और फिर उसके बाद मैं यहाँ पे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड कर रही हूँ। आप जितना तीखा पसंद करें, क्योंकि इसमें अभी लाल मिर्च भी पड़ी हुई है, हरी मिर्च भी पड़ी हुई है और अभी और भी मिर्च पाउडर भी थोड़ा बहुत पड़ेगा, तो वो आप मैनेज कर लीजिएगा जिस हिसाब से आपको चाहिए। तो ये देखिए सब अच्छे से फ्राई होने के बाद मैंने यहाँ पे दो बारीक कटे टमाटर ऐड किए हैं। ये देखिए बारीक कटे हुए टमाटर ऐड कर देने के बाद हम इसे चला देंगे। और आधा चम्मच मैंने यहाँ पे फिर से हल्दी पाउडर ऐड किया है और एक चम्मच मैं यहाँ पे काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ, जिससे sambhar का कलर बहुत ही औसम आ जाएगा, बहुत ही अच्छा दिखेगा। अगर आपके पास नहीं है तो भी आप ना ऐड करिए, कोई बात नहीं। और अब मैंने यहाँ पे इमली का पल्प ऐड किया है, यानी कि इमली को भिगो के और उसको मैश करके उसका जो पानी है वो निकाल लेना है। आप चाहें तो इस स्टेज में गुड़ भी ऐड कर सकते हैं, अगर आपको मीठा sambhar हल्का सा पसंद है। मैं यहाँ पे नहीं ऐड कर रही हूँ। और अब मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है सब्जियाँ जो मैंने कुकर में रख के पकाई थी, और इनको अच्छे से मिक्स कर दूँगी। ये देखिए, तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर दिख रहा है अभी से। और अच्छे से मिक्स कर देना है हमें। तो चलिए मैं इसको पास से दिखाती हूँ। वाह, देखिए कितना अच्छा कलर दिख रहा है। और इस स्टेज में मैं ऐड करूँगी यहाँ पे sambhar मसाला। तो आपके पास कोई डिब्बा हो, बड़ा वाला हो तो भी कोई बात नहीं, मेरे पास इस समय छोटा वाला था जो कि लोकल ही एरिया की दुकान में ही मिल जाता है। तो इसके लिए मैं बहुत ज़्यादा दूर भी नहीं जाना पड़ा क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है। और अब मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ दाल, कुकर में जो मैंने दाल कुक की थी।
और उसको ऐड कर दूंगी। और थोड़ा सा पानी और डाल के, जैसे कि कुकर में लगी हुई दाल भी ईज़िली इसमें क्लीन हो जाए, साफ़ हो जाए कुकर, और जो सारा दाल का पानी है वो भी इसमें ऐड हो जाए। तो ये देखिए, और अगर आपको अभी और लगे तो ज़रूरत तो आप और भी पानी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि अभी पकाने में ये ठीक होगा। और अब मैंने नमक ऐड कर दिया स्वाद के अनुसार। आप जितनी क्वांटिटी में sambhar बना रही हैं उसके हिसाब से नमक ऐड करिए। तो ये देखिए, और अब हमें इसे पका लेना है, जितना गाढ़ा आपको sambhar चाहिए उस हिसाब से। ढक के एक दो मिनट के लिए हम इसको फिर से पका देंगे। ये देखिए, और sambhar तैयार हो चुका है बिल्कुल। ढक के फिर हम इसको एक मिनट के लिए पका देंगे। और ये देखिए sambhar पक चुका है पूरी तरीके से, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अच्छा बना था। यकीन मानिए तो आप इस प्रोसेस से बनाइए और मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि कैसा बना है। तो चलिए फटाफट अब हम sambhar को सर्व कर लेते हैं एक बाउल में। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने एक बाउल लिया है और इसको अब मैं सर्व कर रही हूँ sambhar को। ये देखिए इस तरीके से। और आप इसको इडली के साथ एंजॉय कर सकते हैं, डोसे के साथ में। दोनों का वीडियो भी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगा, देख लीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बहुत ही इजी तरीके से मैंने डोसा बनाना बताया है और इडली भी बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अच्छी बनी थी, बहुत ही फ्लफी। तो चलिए मैंने आप एंजॉय कीजिए, बनाइए और मुझे ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स फैमिली में भी शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank for watching.